डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, कर्ण महाभारत में एक ऐसे पात्र थे जो पांडवों से लड़ने का साहस रखते थे और वे दानवीर कर्ण कहलाते थे। वे एक बहुत बड़े दानी थे, लेकिन फिर भी उनके मन में एक पीड़ा थी, एक व्यथा थी। तो इस तरह से महाभारत में कर्ण का अहम रोल था, परंतु उसके मन में एक पीड़ा थी और उसी पीड़ा के बारे में इस कविता में दिया हुआ है। तो आइए हम लोग देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है। ये Class 5 का हिंदी बुक है, चैप्टर 19 है और इस चैप्टर का नाम है कर्ण की पीड़ा। तो उनके मन में क्या व्यथा थी, क्या दुख था, उसी के विषय में अपने शब्दों में कवि ने इसे बतलाया है। तो हम लोग इसको पढ़कर जानते हैं। हाय कर्ण, तू क्यों जन्मा था, जन्मा तो क्यों वीर हुआ, कवच और कुंडल भूषित भी तेरा अधम शरीर हुआ। धस जाए वह देश अतल में, गुण की जहां नहीं पहचान, जाति गोत्र के बल से ही आदर पाते हैं जहां सुजान। इस कविता के रचयिता श्री रामधारी सिंह दिनकर हैं। उनके अनुसार कर्ण मानसिक दुख से पीड़ित हैं। कवि अपने शब्दों में उनकी पीड़ा को उल्लेखित किए हैं। कर्ण सोचता है कि उसका जन्म क्यों हुआ, केवल अनादर पाने के लिए उसका जन्म हुआ? यदि उसका जन्म हो भी गया तो वह वीर क्यों बना? वह साधारण व्यक्ति बनता, पर वह साधारण नहीं है, क्योंकि उसने कवच कुंडल के साथ जन्म लिया है। उसे नीच समझा जा रहा है। जिस देश में गुणों का सम्मान नहीं होता उसका पतन निश्चित है। यहाँ तो सिर्फ जाति के बल पे ही लोगों को सम्मान मिलता है, यह सर्वथा अनुचित है। आगे पंक्ति में दिया हुआ है, नहीं पूछता है कोई तुम वर्ती वीर या दानी हो, सभी पूछते मात्र यही तुम किस कुल के अभिमानी हो। मगर मनुज क्या करे, जन्म लेना तो उसके हाथ नहीं, चुनना जाति और कुल अपने बस की तो है बात नहीं। आगे कवि बताते हैं, कोई भी उसकी मित्रता, वीरता और दानशीलता के बारे में नहीं पूछता। सभी कुल और जाति को ही जानना चाहते हैं, परंतु मानव रूप में जन्म लेना और किसी विशेष जाति या कुल में जन्म लेना तो हमारे वश में नहीं है। प्रकृति के अनुसार हमें जन्म लेना पड़ता है, इसमें मेरा क्या दोष। आगे पंक्ति में कवि कहते हैं, मैं कहता हूँ अगर विधाता नर को मुट्ठी में भर कर कहीं छींट दे, ब्रह्मलोक से ही नीचे भूमंडल पर, तो भी विविध जातियों में ही मनुज यहाँ आ सकता है। नीचे है क्यारियां बनी तो बीज कहाँ जा सकता है। आगे पंक्ति में कवि कहते हैं कि कर्ण सोचता है, हे ब्रह्मदेव, मानवों को बीज रूप में धरती पर छींट देते तो क्या होता। धरती पर अनेक जातियां बनी हुई है, कोई किसी जाति का बन जाता और कोई किसी जाति का। इसमें उसका क्या दोष, किसी को बड़ा बना दिया, किसी को छोटा, और फिर उसका अपमान किया जाता है, यह तो गलत है। अपनी स्थिति देखकर कर्ण बहुत दुखी होते हैं। तो यहाँ पे यह कविता समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है।
वन नंबर में पढ़ें और समझें, जैसा कि सभी चैप्टर में दिया हुआ है, जिसमें शब्दार्थ दिया हुआ रहता है और इस चैप्टर का पूरा भावार्थ यहाँ पे दिया हुआ है इस पोयम का, आप यहाँ से पढ़कर जान सकते हैं। दिनकर जी ने रश्मि रथी काव्य के दूसरे सर्ग में छात्र कर्ण के जीवन का वर्णन किया है। तो यह जो पंक्ति लिया गया है वो रश्मि रथी काव्य से लिया गया है। यहाँ पे पूरे पोयम का जो है भावार्थ बतलाया गया है, आप इसको पढ़कर आसानी से समझ सकते हैं। इसके अलावा इसमें क्वेश्चंस दिया हुआ है। थ्री नंबर में विपरीतार्थक शब्द दिया गया है, जिसमें कि बना दिया गया है, इसमें कोई बनाने के लिए नहीं कहा गया है। और क्वेश्चन नंबर फोर में रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, जिसको आप पोयम देख करके भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में काफ़ी सिंपल सा इजी सा क्वेश्चन दिया हुआ है, तो आइए मैं आप लोगों को बनाकर दिखाता हूँ। यह है चैप्टर नाइनटीन का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर में रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, तो यहाँ पे जो ब्लैक शब्दों में दिया गया है, काले शब्दों में दिया गया है, वह खाली जगहों में भर जाएंगे। यहाँ पे इसको आप भर सकते हैं। और इसके आगे क्वेश्चन नंबर फाइव में सोचें और बताएं, जो कि इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन आंसर है। क्या कर्ण का जन्म कवच कुंडल के साथ हुआ था? हाँ, तो इसका सिंपल आंसर है। सूत पुत्र सारथी पुत्र होने के बाद भी कर्ण वीर था, उसने किससे युद्ध किया था? कर्ण ने पांडवों से युद्ध किया था। क्या लोग उसकी वीरता को भूलकर जाति पूछते थे? हाँ। क्या किसी जाति विशेष में जन्म लेना मनुष्य के वश में है? नहीं। जाति की क्यारियां हमने बनाई है या भगवान ने? हमने। तो इस तरह से इसका आंसर काफ़ी इजी है। तो यहाँ पे ये चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।